हेलो दोस्तों, नमस्कार। एस एम किसी चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। अगर आपने पहली बार विजिट किया है, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो, यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक ऊपर आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों, खबरों की तो लिटरली बारिशें होती हुई देखने को यहाँ पे मिल रही है। एंड जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा है, आप लिटरली पक जाओगे कौन से टॉपिक के चलते कि भाई बजट में ये होगा वो होगा, उसी से रिलेटेड आपको दिन भर चर्चाएँ होती हुई देखने को मिलेगी। सो लेटेस्ट जितनी भी खबरें यहाँ पे आती है तो अपडेट देने का काम मेरा है भाई, मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं कि ये खरीदो वो खरीदो करके, क्योंकि बिग-, जो बिगिनर होते हैं वो हमेशा ऐसे वीडियोस देखकर खास करके मतलब डिसीजन लेते हैं कि ये खरीदना चाहिए या फिर वो खरीदना चाहिए। तो ऐसा तो आप लोगों ने गलती बिल्कुल भी नहीं करनी है, क्योंकि मैं इसके पहले का भी लॉजिक क्लियर करवा चुका हूँ। कौन सा लॉजिक? कि खरीदना कोई बड़ी बात नहीं है, हाँ, जब गिरावट होगी तब हालत ख़राब हो जाती है आधे लोगों की, ठीक है। सो बेसिकली अगर देखा गया दोस्तों तो अगेन बजट से रिलेटेड पिछला वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा, ये वाला वीडियो भी देखा गया, तो एक इंपॉर्टेंट सेक्टर हम लोगों को वापस रडार के ऊपर आते हुए देखने को यहाँ पे मिलेगा और एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ यहाँ पे सामने आते हुए देखने को मिल रही है। बट येस, डिस्क्लेमर जरूर देना चाहूँगा, ये सारी खबरें रिपोर्ट के जरिए एंड सारी चीज़ें पब्लिक डोमेन में अवेलेबल है। ऐसी कोई बात नहीं कि चलो मेरा मन हो गया मैं कुछ भी बोल दे रहा हूँ, नहीं। आप गूगल भी कर लोगे तो आपको आराम से इसके ऊपर चार पांच आर्टिकल्स यहाँ पे मिल ही जाएगी कि इधर से आई खबर उधर से आई खबर करके, ठीक है। अभी अगेन कह रहा हूँ, कितना सच कितना झूठ वो तो एक वेब को ही पता चलेगा, और ये बजट के पहले हर वक्त रहता है, इसमें कोई नई बात नहीं है। अभी हम लोग बात कर रहे हैं 2024 चल रहा है, 2025 में भी बात करेंगे, 26 में भी करेंगे, हर वक्त होता है, ठीक है। तो इस चीज़ की यूजुअली आदत आप लोगों को यहाँ पे हो जानी चाहिए। एंड अगर आपने अभी अभी शुरुआत की है मार्केट में तो कोई बात नहीं, आपको इस चीज़ की आदत हो जाएगी। सो अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो सारी खबरें ऐसा वैसा हो सकता है ऐसे सामने आ रही है। तो अभी हम लोग बात करने वाले again and again and again renewable energy से रिलेटेड एक बहुत बड़ा अपडेट रिपोर्ट के जरिए सामने आते हुए देखने को मिल रहा है। एंड रिन्यूएबल एनर्जी में देखा गया तो सरकार का तो फोकस है ही भाई, इसको बढ़ावा देना है करके। एंड इसमें अगर देखा गया तो काफ़ी अलग-अलग चीज़ें आपको मिल जाती है, बट सबसे ज़्यादा सरकार का फोकस फिलहाल तो सोलार के ऊपर हम लोग को काफ़ी ज़्यादा बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है, जिस प्रकार की खबरें आई उस हिसाब से, ठीक है। मैं अगेन कहना चाहूँगा कितना सच झूठ एक तारीख को ही पता चलेगा, बट सोलार के ऊपर सरकार का काफ़ी ज़्यादा फोकस है। अलग-अलग योजनाएं तो हम लोगों ने हाल ही में ही देखी थी, पी एल एस स्कीम भी देखे थे। एंड अभी आने वाले समय में हम कह सकते हैं सोलार सेल से रिलेटेड हो, मॉडल से रिलेटेड हो, कोई, कोई ना कोई अब यहाँ पे बड़ा अनाउंसमेंट यहाँ पे हो सकता है। एंड दोस्तों अगर रिसेंटली अगर हम लोग बात करें दोस्तों तो खास करके सोलार से रिलेटेड जो Rooftop Solar है उसके ऊपर तो सरकार का सबसे ज़्यादा फोकस देखने को मिल रहा है। घरों के ऊपर सोलार लगाओ, आपको बिजली का बिल कम आएगा, ठीक है। ये फिलहाल तो फोकस यहाँ पे चल रहा है, but yes one time installation जो रहने वाले सोलार का वो काफ़ी महंगा रहेगा। तो ऑब्वियसली काफ़ी सारे लोग क्या कर रहे हैं यहाँ पे, इसको स्किप कर रहे हैं कि नहीं यार इतना तो नहीं चाहिए करके, ठीक है। वैसे तो लॉन्ग टर्म में देखा गया तो बेनिफिट ही रहेगा, पर यहाँ पे कंपनियाँ भी क्या रिक्वेस्ट कर रही है कि आप थोड़ा सा सरकार भी मदद कर दे और अगर इसकी कॉस्ट अगर कम हो जाए तो काफ़ी सारे लोग यहाँ पे हम लोग को Rooftop Solar की ओर बढ़ते हुए देखने को मिल सकते हैं। एंड अगर हम लोग यहाँ पे 22 तारीख की बात करें, 22 तारीख क्या था आपको पता ही है, RAM MANDIR से रिलेटेड हम लोग को RAM MANDIR का मतलब प्राण प्रतिष्ठापन हम लोग को देखने को यहाँ पे मिला था एंड तभी ऑफिशियली अनाउंसमेंट भी हुआ था Pradhanmantri Suryodaya Yojana की। इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बनाया था, ठीक है, आपको याद होगा। क्या बोला था कि एक करोड़ घरों के ऊपर Rooftop Solar यहाँ पे सेटअप किए जाएंगे अंडर द Pradhanmantri Suryodaya Yojana। तो इसका अनाउंसमेंट तो उन्होंने ऑफिशियली यहाँ पे किया था। अभी इससे रिलेटेड नेक्स्ट पार्ट कब होने वाला है, फर्स्ट फेब को रहने वाला है, उसी की चर्चा यहाँ पे हो रही है कि चलो आपने बोल तो दिया कि एक करोड़ घरों के ऊपर आप यहाँ पे SOLAR ROOFTOP लगाने से रिलेटेड लोगों को प्रोत्साहन देने वाले हैं, उनको मोटिवेट करने वाले हैं, ऐसी योजना आने वाली है, ठीक है। सो इससे रिलेटेड सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि भाई पैसा कितना दोगे, अलोकेशन, वो तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। आपने बोलने के लिए एक करोड़ तो बोल दिया, बट अमाउंट कितना दे रहे हो? तो अनुमान था कि भाई पाँच हज़ार करोड़ हो सकता है, दस हज़ार करोड़ हो सकता है। पर दोस्तों अभी रिपोर्ट के जरिए खबर जो सामने आ रही है वो मैं आपके सामने पेश करना चाहूँगा। ये देखिए, सबसे कीमती शब्द तो ये है, सेड बाय द रिपोर्ट, ठीक है। अभी अगेन कहना चाहूँगा इसमें प्लस माइनस हो सकता है, बट रिपोर्ट में ये बताया जा रहा है दोस्तों कि एटलीस्ट, एटलीस्ट शब्द का इस्तेमाल किया जा रहा है कि मिनिमम बीस हज़ार करोड़ यहाँ पे अलोकेट किए जा सकते हैं टू पीएम सूर्योदय योजना। ये फर्स्ट फेब को सबसे इंपॉर्टेंट अभी टॉपिक बन चुका है कि अगर रिन्यूएबल सेगमेंट में बात करेंगे निर्मला सीतारमन जी, तो सूर्योदय योजना से रिलेटेड, पीएम सूर्योदय योजना से रिलेटेड उनका अलोकेशन कितना होगा। तो फिलहाल तो अभी मार्केट में बोला जा चुका है रिपोर्ट के जरिए कि बीस हज़ार करोड़ तो होगा ही होगा। अगर ये इतना बड़ा अगर अलोकेशन जाते हुए देखने को मिलेगा, जो कि देखा गया तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से काफ़ी कम है, बट इनिशियल स्टेज पे अगर इतना मिल जाता है तो काफ़ी अच्छी बात है। सो डेफिनेटली हम यहाँ पे कह सकते हैं दोस्तों कि इस सेगमेंट से जुड़े हुए जितने भी कंपनीज हैं उनमें हम लोग को पूरी तरीके से जोश देखने को यहाँ पे मिल रहा है। मैं अगेन कह रहा हूँ ये वाला जो बजट है काफ़ी बड़ा यहाँ पे रहने वाला है, बिकॉज इतने ज़्यादा उम्मीदों के पुल बांधे जा चुके हैं। थोड़ा भी इधर उधर कुछ हुआ, मान लीजिए पंद्रह भी हुआ ना, तो भी मार्केट डिसअपॉइंट हो सकता है, ठीक है। इसका अर्थ ये नहीं कि स्टॉक्स जीरो हो जाएंगे, ये दिमाग से निकाल देना कि स्टॉक्स खराब है करके। जिस कंपनी के बिजनेस में दम है वो कंपनी आपको हो सकता है शॉर्ट टर्म के लिए परेशान कर दे, लॉन्ग टर्म में वो आपको बेनिफिट दे दे। हाँ, अगर आप जाओगे ही कचरा स्टॉक्स में तो फिर हालत खराब हो सकती है। तो ये पॉइंट भी आपको पता होना चाहिए। बट येस, ये फिलहाल तो खबरें हम लोग को रिपोर्ट के जरिए देखने को मिल रही है कि Pradhanmantri Suryodaya Yojana के लिए बीस हज़ार करोड़ का अलोकेशन फर्स्ट फेब को हम लोग को सुनाई देखने को यहाँ पे मिल सकता है करके। एंड इस चीज़ के चलते कौन से शेयर्स को फायदा होगा, अभी ये तो आपको रट्टा भी हो चुका होगा। अगेन कहना चाहूँगा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट आप यहाँ पे देख सकते हो मनी कंट्रोल ने, ने भी ये रिपोर्ट यहाँ पे पब्लिश की थी कि इनकमिंग बजट में आप देख सकते हो the finance minister likely to allocate at least twenty thousand crore for recently introduced rooftop solar scheme for the household under the Pradhanmantri Suryodaya Yojana. So definitely एकदम ही हॉट टॉपिक अभी यहाँ पे रहने वाला है। देख लेते हैं कितना सच कितना झूठ, अभी कौन से शेयर को फायदा होगा इसी चीज़ के चलते। तो भाई TATA POWER थोड़ी ना इतना भागता है, चार चार साढ़े चार परसेंट, तीन सौ के अंडर था, ठीक है। पहले तो कैसे चलता था टू एट्टी, टू नाइन्टी, फिर थ्री हंड्रेड एंड टेन, फिर वापस थोड़ा नीचे आता है। तो लोग पूछते थे सर तीन सौ की या फिर टू एट्टी पे खरीदे या टू नाइन्टी। तो हमेशा की तरह मैं आपको एक ही बात कहता हूँ, अरे भाई दस बीस रुपए के चक्कर में मतलब आप बड़ी रैली मिस कर दोगे, ठीक है। अगर आपका वाकई में टारगेट बहुत लंबा है कि भाई कंपनी बहुत धूम धड़ाकेदार परफॉर्मेंस देगी, ठीक है, अगर आपको लगता है ऐसे कि भाई हज़ार जा सकती है, आप हर किसी का अपना अपना अनुमान, तो छोड़े यार दस बीस रुपये से क्या होता है, ठीक है। आप बहुत बड़ी रैली मिस करोगे और यही चीज़ हो जाती है। अभी तो चार सौ के करीब आ गया, अब लोग यही पूछते कि वापस तीन सौ कब आएगा। अरे भाई किसी को नहीं पता है, मुझे किसी को भी नहीं, लिटरली किसी को नहीं पता है। मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ, ये टाइम पास वाली चीज़ें होती है ट्रेडिंग के हिसाब से, इधर जाएगा उधर जाएगा करके एक अनाउंसमेंट हो गया ना बहुत बड़ा, तो भाई कब पाँच सौ चला जाएगा ना आपको पता भी नहीं चलेगा। सो हमेशा जो मैं आपको कह चुका हूँ, ये चीज़ के ऊपर ना ध्यान देना छोड़ दो भाई। आपको बस एक ही चीज़ देखना है कि क्या आपको इसका बिजनेस अच्छा लगता है, आपको लगता है लॉन्ग टर्म में अच्छा करेगा, उस सवाल का जवाब हाँ है तो आपने अपने अपने हिसाब से जाना होता है। वॉलेटिलिटी मार्केट का पार्ट है, वो आपके हाथ में नहीं है ना तो मेरे हाथ में है कि कहाँ तक जाएगा करके। लंबी अवधि में होल्ड करना यही हमारे हाथ में है। और आप देख सकते हैं कंपाउंडिंग का फायदा मिला मिलाकर साल भर में 87 एंड पाँच साल में आप देख सकते हो अभी 434% के रिटर्न्स बन गए। है तो ब्लू चिप बट बन गए कि नहीं, क्यों? ग्रोथ है इसमें। कितनी बार रिपीटेशन हो चुके हैं वीडियोस के माध्यम से। एंड स्टॉक देखिए बहुत ही अच्छे खासे लेवल पे चलते हुए देखने को मिला है, बट ये तो एकदम ओवर हिट हो गया, कुछ ओवर हिट नहीं हुआ है, ठीक है। सिर्फ शेयर पैटर्न ऐसा ऊपर चला गया, मतलब वो ओवर हिट नहीं होता है, वैल्यूएशन भी देखना होता है। पी के हिसाब से काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है और जिस सेगमेंट में काम कर रहा है रिन्यूएबल सेगमेंट, वहाँ से अगर बड़ा ऑर्डर इनको लगातार आते रहेंगे, ठीक है, वो अगर जयपुर एंड दिल्ली का जो इलेक्ट्रिफिकेशन का ऑर्डर अगर इनको मिल गया ना, ठीक है, थोड़ा सा Rooftop से आउट ऑफ टॉपिक है, बट फिर भी अगर वो मिल गया ना इनको तो इतना पैसा आएगा कि आप सोच नहीं सकते। तो इन चीज़ों के हिसाब से चलना होता है, बाकी ये प्राइस देखकर नहीं चलना होता है। आज तीन सौ अस्सी है, कल तीन सौ साठ होगा तो क्या खरीदना ठीक रहेगा, चलता रहता है। देखिए सस्ता कौन नहीं खरीदना चाहता है, बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि कंपनी अगर अच्छी है तो इन छोटे मोटे चीज़ों को थोड़ा स्किप करके भी चलोगे तो ठीक रहेगा। देन स्टेरलिंग विल्सन देखिए सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहा है, Rooftop से रिलेटेड ये कंपनियां काम करती हैं, ठीक है। ये पूरी तरीके से बर्बाद हुई थी, अभी तो ये पूरा ये इसी सेगमेंट के चलते रिकवर यहाँ पे हो रहा है, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हो। देन वारे रिन्यूएबल्स की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, ठीक है, काफ़ी ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है, नंबर्स भी इनके बहुत ही ज़बरदस्त देखने को यहाँ पे मिले थे। देन अगर हम लोग बात करेंगे तो भाई फाइनेंस वाली कंपनी है तो ये तो बहुत ही हर किसी का फेवरेट कंपनी है। IREDA आज भी सर्किट लगते हुए देखने को मिल चुका है। ये वार्निंग में हमें हमेशा दे चुका है, वार्निंग बोलो अलर्ट बोलो, जो स्टॉक सर्किट में ऊपर जा रहा है कभी ना कभी तो रुकेगा कि नहीं, आपको भी पता है ना, हाँ रुकेगा। वो कहाँ तक जाके रुकेगा we don't know, but जब रुकेगा तो सर्किट में ही रुकेगा वो। तो ये भी एक पॉइंट आप थोड़ा सा दिमाग में, मतलब मेंटली प्रिपेयर रहना इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। जो वेल एक्सपीरियंस प्लेयर है ना उनको फर्क नहीं पड़ता है, वो तो बोलेंगे सर रोज़ क्या है वही पकाते हो। बट खास करके अभी आपको पता है बहुत सारे नए बिगनर्स जुड़ चुके हैं, वो तो मतलब लिटरली स्टॉक मतलब दस रुपया भी नीचे चला गया तो वो पैनिक हो जाते हैं। मतलब आप इमेजिन करके देख लेना कितने सारे लोगों को भविष्य में कितनी बड़ी तकलीफ होने वाली है, क्योंकि ये तो सत्य है, आज नहीं तो स्टॉक तो गिरने ही वाला है, बट हाँ वो उन चीज़ों को हजम ही नहीं कर पाएंगे। सो एक नॉर्मल डिसेंट इन्वेस्टर की तरह आप लोगों ने सोचना है भाई ये कंपनियां प्लस माइनस होती रहती है। अभी इनके लिए बजट से रिलेटेड ये ज़बरदस्त हम लोग को इस प्रकार की न्यूज़ फ्लोज देखने को मिल रहे हैं, तो ये स्टॉक भागते ही जा रहे हैं, ये सिनेरियो हम लोग को देखने को मिल रहा है। Then PFC की बात करें, ये भी फाइनेंस से रिलेटेड काम करने वाली कंपनियाँ हैं। Then REC की अगर हम लोग बात करें, इन सब में अगर देखा गया तो एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट हम लोग को होते हुए देखने को मिला है। आप इनके चार्ट पैटर्न देखो, कुछ था ही नहीं इनमें, कई साल हो गए, लिटरली कई साल हो गए, बट अभी ये क्यों यहाँ पे ऐसे भाग रहे? यस, सरकार की रणनीति बदल गई। आप इन कंपनीज को पैसा दोगे भाई तो ये कंपनियां तो बिजनेस करेगी, रेवेन्यू जनरेट करेगी, प्रॉफिट जनरेट करेगी। आप पैसा ही नहीं दोगे तो फिर ठीक है भाई, एक ही रेंज में पड़े रहेंगे। तो इसलिए ये सारी चीज़ें मायने रखती है भाई, कौन सी सरकार आएगी नहीं आएगी, आएगी तो कितना इनको अलोकेशन मिलेगा नहीं मिलेगा, उस कुर्सी के ऊपर कौन बैठेगा, उनका विजन क्या है, मिशन क्या है, तो जाके ये कंपनी का भवितव्य यहाँ पे तय हो जाता है। सो ओवरऑल कंक्लूजन की अगर मैं बात करूँ दोस्तों, तो फर्स्ट फेब तो काफ़ी बड़ा इवेंट यहाँ पे रहने वाला है। एंड अभी Pradhanmantri Suryodaya Yojana की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो अभी रिपोर्ट के जरिए तो बोल दिया जा चुका है भाई ₹20000 करोड़ का एटलीस्ट अलोकेशन मिल सकता है करके। अभी ये देखना पड़ेगा 20 के ऊपर है तो चलो इतना कोई दिक्कत नहीं है, बट अगर 20 के नीचे रहेगा तो भी अच्छी बात है, बट फिर भी मार्केट में क्या भाई चलो एक कुछ तो पैनिक फैलाने का रीज़न मिल जाएगा एक फेब को, तो ये देखने वाली बात भी यहाँ पे रहेगी। ठीक है, तो जितने लेटेस्ट इंपॉर्टेंट खबरें होती है दोस्तों वो मैं आपको प्रोवाइड करने की कोशिश करता हूँ। ये वीडियो कोई रिकमेंडेशन वाला नहीं होता, कोई भी वीडियो नहीं। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको पता होना चाहिए। वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, चाहो तो लाइक एंड शेयर कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।